आज शुके हैं इधर ये बावली बावली बायूली बाली कि प 8 अधर हम हम लोग देख रहे हैं लेगन हम लोगत हो देख रहे हैं है अज आप पानी मैं से पचंदर पानी लोग बस लोगते है चिर्द राफपने हरा है जो घूटका छा कर इसमें थूके कि अटे जो आप बोला चाहेंगा अब अभी बाहने कर दो किसे हो पाहने कर रहे ते रहा है जो आप बोले क्या नहीं इसके अनल इसके लिए जो कि लिए जुआ अटे आप जाप प्रेश बोले जापने तरह ज़ए आइ देखे जहें दे नमाज लेकिन आने वाले को मैं देख रहा हूं आने वाले को मैं देख रहा हूं आने वालम जब आप बैठके देखूगे तो यही आद्मी संटर प्या जाएगे जलिए देखो उपर यहां देखने बावली जो पानी है वहां पर यहां से देखने के बाद साफ साफ देख रहा था उस पानी को मैं दिखा दोस्तों यहां से साफ साफ यह तो कुवा है जो बावले कुवा था लेकिन पानी नहीं है लेकिन कोहीं से कुछ तो है कि दुर्गेश पुरा भीगा हुआ है पार बचा करें सरक सकता है वही तो सीमा वृद कि है लिए आगि तरफ पहले कफेश भी जीने ले नहीं है यहां तो आप इसकी पानी से पिल्दी मनना इसटाट उड़त यहां देजब हो गवाटर कम लगा तो जीने नहीं सोचा जब मैं पैजबाद अब जनाथ जब कुम्ची नदी में पानी बढ़ता था लेकिन यहां रहता था जिसका राम तर में वाला रश्ट होगी उसकी शुरक्षिया के लिए फिली मुनाया लेकिन जब अठारा सताम गदर्वत कदांची को अंगेतों ने पकड़ा उसे बहुत ही मारा कीटा उसे पता पता पूछा लेकिन उत्ते इतनी पड़ा रही है लेकिन सुनाने का पता किसी में जब उनको नहीं मिला तो नहीं है तो किसरी मिलेगा अब जिसको चाड़ी कुछ्छा मिलेगा उत्यों को पानी जो है गोमती नदी से याता है दोस्तों अंदर से जो पानी देख रहे हैं इसमें जो हम अब यहां से आपको दिखाए हैं यहां पर जो इल्लम को अधिष कर देजाएं अधिर मधन सब्सेहबर नेसे जो कि दिखंघा lacks और हमारे साथ बने प्रवाइश सर और दुर्गेश सर काफी खुपसुरत लग रहे हैं आप एक लागट बनता है लुक्त ना चाहेंगे मेरे दुबाई शर बोलिए लखनौ आई लखनौ का मजली और लखनौ में आप हैं पूसक्राद रहें इसके बारे आप समझ गया होगे एक कुछा दोस्त बावली कुछा बावली कुछा इसका यहीं था समझ बता दिये आपको तो वहां पर सहां वही होई तो यहां घूमने का मतलब एक चीज है कि अगर जो आप लोग सवचालाई से लेकर यहां पर घूमने तक और गाइड करने तक पस पाईसा ही पाईसा देना है यहां का टिकट है 50 रुपीज और गाइडलर जो आपके साथ रहेंगे उसका 50 रुपीज ट्वालेट का 10 रुप अमेटकर पार्क जाहां पर बहुत बड़ी बड़ी हाथ क्या है वहां का सीन आपको देख लेए पर मिलेगा इस वीडियो पर आ रहे है सार और हम बैटके अभी यहीं से निकलेंगे बैट यह सार कर दोस्तों जो आप देख फा रहे होंगे यहां पर बगल में धेम राव मेटका जो आपर पार्क है और यहां पर जब जब रोट के किनारे यहां पर आप देख सकते हैं कि गोमती नदी है दोस्तों अब पानी आ रहा है पूरा जो लखनौ का जो गंदा नाला है वह मिल रहा है देख सकते हैं पूरा एकदम कचड़ा कचड़ा हो गया इन पूल है और यहां पर देख सकते हैं नदी ऊपर तक बांद लगा हुआ ह। उदर पानी कुछ ज्यादा है इसकी देख सकते हैं उदर पानी ओवर है इसकी अभी आपको यहां से जश्ट निकल कर जाना है वहां पर जो आप भीम भीम अमेटकर पार्क है और यहां पर देख सके जुलूस निकल आए बहुत खुश्चुरत मजरा है दोस्तों आपको मैं द तरा निकल लाए देख सकते हैं लकनो के शड़कों पर भी देख सकते हैं दोस्तों कैसा लगा अच्छा है पर ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि किसी को भी चोट लग सकता है और इतना पाइक देख जो आप चलते हैं आप आप चलते हैं हम लो आप अब एक कर पारत खुमने के ज़िए आप दोस्तों बहुत कर जो आए उसका मैंन गेट है यहां पीड़ देख सकते हैं अब आप चुके हैं अमबेट का पार्क जो अपने लगणौ में उपस्तित है और पीछे वहां पर टिकट कर रहे हैं पीछे उदर गारी चमा करना था वह सब करके हम लोग आ प्या चुके हैं सामने एक गेट है और वहां जा करके हम लोगों को जो है कि टिकट लेना पड़ अब करना क Liberty कि अट्क लेने के बाद दोस्तों इधर से अमको फिर इधर निकल जाना है अंदर दोस्तों यह Sagen Region का सामने benevolent अंदर तो दोस्तों दोस्तों आप अंदर का सिन देख सकते हैं कितना बड़ा है कितना बड़ा है कि अब वहां का सिन मैं दिखाऊंगा उपर से लगनौ कैसा दिखता है कि अग दिखता है त्युस्ती रही है अंदर में दिखाऊंगा देखते रही है दोस्तों मारिया या देख सकते हैं या फोल ट को मूरती आँ ओपर गुंबल देख सकते हैं काफी आदुनेक है और इनकी मुर्तियां जो अपने जीते जी बना दिया काओ जीते जी संद्गुरु गाशिदास बहन जी का फोटो देख सकते हैं अच्मुर्ण दोष्टो देख सकते हैं के फुर्ण घंसरां करों दोस्तो यही है नक्साज यहां पूरा जो भी म्राम विट फार्क घुम रहा है और यहां वह वाला सीं दि명 रहाँ की ही दॉक्टर और अप्र यदर बेंड मां पॉती और हमारे दोनों दोस्त तो अब आए से आगे निकलते हैं दोस्तों दोस्तों यहां पर दैख सकते हैं पूरा लाइन से कम से कम एक लाइन में चालिस करीब काउंटिंग में हाथी का द्रिस्या है तो अब अंदर के मैं आपको सीन दिखा दूँ जो अब भी दिखाए थे यहां पर अंदर है डाक्टर भीम रावमेटकर का एक एक नर्मल द्रिस्या कुछ गोल्डेन कलर का इसमें पालिस्या गया है कि हम लोग रूम पे आ चुके हैं और खुमने के बाद पूरा सरीर थकान से बढ़ा हुआ है इतना दूर चलना पड़ा है पार्क में चलते चलते फ्रत थक गए अपने भी देखने के लिए आप लोगों को भी दिखाने के लि लेकिन इस समय ठकान से महसूस हो रहे है इसलिए हम लेटे हुए हैं बहुत ज़्यादा चले हैं रोजिशर भी और इन्देख सकते हैं प्राल लेटे हुए हैं तो उम्मीद है कि वीडियो आपको काफी अच्छी लगे होगी अगर तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों इस साम का प्रोग्राम है और काट रहे हैं प्याज हमारे रोजिसर